Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने paper वन की बात की थी, हमने पूरा syllabus जो है वो अच्छे से देख लिया था। आज के वीडियो में हम देखेंगे जो आपका paper टू सोशल साइंस का syllabus है उसके बारे में अच्छे से डिटेल में देखेंगे कि इसमें कितने सब्जेक्ट आपके पूछे जाएंगे और उन सब्जेक्ट के अंदर भी कौन-कौन से टॉपिक होंगे, तो सभी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बिल्कुल hindi में मैं आप लोगों को ये सब बताने वाली हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैं आपसे कहती हूँ, कॉपी पेन लेकर बैठिए। जो भी सोशल साइंस के स्टूडेंट हैं वो सभी अपना syllabus नोट करेंगे hindi में, और अगर आप english में करना चाहें तो english में तो वीडियो में आप देख सकते हैं। तो देखिए, सोशल साइंस का paper, इसके अंदर आठ सब्जेक्ट आप लोगों के पूछे जाते हैं और वो कौन-कौन से हैं? History, geography, economics, political science, sociology, public administration, philosophy और टीचिंग मेथड। ठीक है, ये सभी आपके पूछे जाएंगे। तो चलिए एक एक करके हम इनको देखते हैं, एक एक टॉपिक कौन-कौन सा आप लोगों पढ़ भी चुके हैं और कौन-कौन सा आपको पढ़ना है। तो सबसे पहले इतिहास की बात करेंगे कि इतिहास में कौन-कौन से टॉपिक पूछे जाएंगे। तो देखिए, फर्स्ट टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता और इसकी मुख्य विशेषताएं, ये आपको पढ़नी है। उसके बाद वैदिक काल, सामाजिक और धार्मिक जीवन। थर्ड नंबर पर है बुद्ध और जैन धर्म, बौद्ध और जैन धर्म। फोर्थ में देखिए मौर्य और गुप्त साम्राज्य। तो इन सभी टॉपिक से आप पहले से ही परिचित भी हैं, यहाँ डिटेल में आप लोगों को पढ़ना होगा। फिफ्थ में देखिए भक्ति और सूफी आंदोलन। नेक्स्ट है सिक्स नंबर पर मुगल काल। मुगल काल में 1526 से लेकर 1707 औरंगजेब तक का आप लोगों को देखना होगा। तो यहाँ जो भी मुगल काल में प्रशासनिक सुविधाएं या सांस्कृतिक उपलब्धियां, ये सभी यहाँ आ जाएगा। नेक्स्ट शिवाजी एवं शिवाजी का जो साम्राज्य था, जिसमें शिवाजी और मराठा साम्राज्य, ये आ जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, कांग्रेस का जन्म, गांधी जी की भूमिका, भारत का विभाजन।
उसके बाद फ्रांस की क्रांति और अमेरिका का स्वाधीनता संग्राम, रूस की क्रांति, संयुक्त राष्ट्र संघ और लास्ट है भारत का विश्व शांति में योगदान। तो ये सभी टॉपिक आपको इतिहास में पढ़ने होंगे और कौन सी बुक से पढ़ना होगा तो ये आपको पता है कि syllabus में ही आप लोगों के लिखा गया है। ग्यारहवीं बारहवीं की बुक पढ़नी है, history आपको बारहवीं की पढ़नी है और ग्रेजुएशन की पढ़नी है, ठीक है। तो मेरी सलाह ये है आप लोगों के लिए कि आपको ट्वेल्थ की बुक में ये सभी टॉपिक मिल जाते हैं, सभी टॉपिक मिल जाते हैं। तो हम लोग बुक पढ़ेंगे तो वहाँ पर पूरा syllabus देखेंगे बुक के अंदर और यदि सभी टॉपिक वहाँ पर मिल जाएँगे तो आप ट्वेल्थ तक भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट भूगोल, geography की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए पृथ्वी की गतियाँ और अक्षांश और देशांतर रेखाएँ। तो बेस तो आप लोगों का पहले से ही क्लियर है, हम लोग सिक्स से टेन तक ही complete कर चुके हैं। तो geography में सर ने आपको आपका जो बेस है वो तो क्लियर करवा ही दिया गया है, तो आपको यहाँ पर कोई परेशानी नहीं आने वाली। तो पृथ्वी की गति, इसके प्रभाव, अक्षांश और देशांतर रेखाएँ। नेक्स्ट सेकंड नंबर पर पृथ्वी की आंतरिक संरचना, महाद्वीप महासागर की उत्पत्ति, आकस्मिक संचलन और उसके बाद है वातावरण, ठीक है। नेक्स्ट देखिए महासागर की जो धाराएँ हैं, ज्वार भाटा हैं, वो पढ़ना है। फिफ्थ नंबर पर भारत का जो भौतिक स्वरूप है, जलवायु है, मृदा है यानी मिट्टी है, कृषि है और इसके अलावा उद्योग हैं, जनसंख्या है, ठीक है। और इसी में नदियाँ और झीलें आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट Rajasthan के संदर्भ में geography में आपको Rajasthan का जो भौतिक स्वरूप है पढ़ना है, जलवायु पढ़नी है, मृदा पढ़नी है, कृषि पढ़नी है और वही अपवाह तंत्र जो है नदियों का वह पढ़ना है। इसके अलावा वनस्पति, उद्योग और जनसंख्या, ठीक है। तो आप लोगों के geography में ये पूछा जाएगा। तो यहाँ भी बारहवीं तक की यदि आप बुक पढ़ लेंगे अच्छे से, एक एक लाइन आप अच्छे से देख लेंगे तो यहाँ पर भी आप लोगों को कोई परेशानी नहीं आएगी। नेक्स्ट बात करेंगे हम Economics सब्जेक्ट की। तो कुछ बच्चों के लिए तो ये नया ही है सब्जेक्ट, क्योंकि सभी तो नहीं पढ़े होते हैं Economics.
तो इसमें देखिए टॉपिक दिए गए हैं, केवल यही टॉपिक आप लोग पढ़िएगा। नेशनल इनकम, राष्ट्रीय आय की जो अवधारणा है वह पढ़नी है। मांग और पूर्ति और उपभोक्ता संतुलन की जो अवधारणा है। नेक्स्ट थर्ड नंबर पर मुद्रा की परिभाषा, इसके कार्य, वाणिज्य बैंक, केंद्रीय बैंक। फोर्थ नंबर पर भारत का विदेशी व्यापार और वैश्वीकरण की अवधारणा। नेक्स्ट निजीकरण, उदारीकरण, ये सब आपको अर्थशास्त्र में पढ़ना होगा। और फिफ्थ पॉइंट पर है भारत में आर्थिक नियोजन, गरीबी और बेरोजगारी भारत की। तो ये आपको Economics में पढ़ना होगा। अंत में मैं आपको बताऊँगी कौन-कौन सी बुक जो है वो यहाँ हम फॉलो करेंगे। नेक्स्ट देखिए पॉलिटिकल साइंस में, राजनीति विज्ञान में। तो यहाँ पर राजनीति विज्ञान के जो सिद्धांत हैं और इसके अलावा परंपरागत, आधुनिक उपागम, शक्ति, वैधता और संप्रभुता, ये पढ़ेंगे। सेकंड पॉइंट में है भारतीय संविधान। तो यहाँ तो सब कुछ आ जाएगा, मुख्य विशेषताएं भारतीय संविधान की, मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, नीति निर्देशक तत्व, संविधान के संशोधन, संघ, राज्य सरकार, ठीक है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। थर्ड नंबर पर देखिए यहाँ पर लोकल सेल्फ गवर्नमेंट यानी कि स्थानीय स्वशासन आ जाएगा। भारत का पड़ोसी देशों के साथ क्या रिलेशन है, क्या संबंध है, यह आ जाएगा। और नेक्स्ट पॉइंट में क्या आएगा, चैलेंज टू इंडियन डेमोक्रेसी, यानी भारतीय लोकतंत्र के सामने जो चुनौतियाँ हैं वह पढ़नी होगी। और भारत की विदेश नीति। फिफ्थ पॉइंट पर देखिए जो व्यापार है वो पढ़ना है और वही वैश्वीकरण और वंचितों का सशक्तिकरण, ये आपको पढ़ना होगा पॉलिटिकल साइंस में। तो अभी घबराइए मत इतना सारा syllabus देखते हुए, क्योंकि ऊपर एक बार देखिए history जो है वो आप, आप लोगों ने लगभग पढ़ ली है, थोड़ा सा और डीप में जाकर पढ़ेंगे, ठीक है। तो paper वन में भी हम लोग कुछ टॉपिक जो हैं वो यहाँ से करेंगे। geography में भी यहाँ से कुछ टॉपिक जो हैं वो आपके paper वन के ही हैं, ठीक है। भारत और विश्व का जो भूगोल पढ़ेंगे paper वन में तो वही आपका यहाँ पर भी काम आएगा।
Economics थोड़ा सा आप लोगों के लिए नया है तो वो आपको पढ़ना होगा। पाँच ही टॉपिक हैं, ज़्यादा नहीं है। पॉलिटिकल साइंस में भी देखिए वही कि केंद्र स्तर पर, राज्य स्तर पर और स्थानीय स्वशासन, तो ये चीज़ आपकी आ जाती है और एक दो पॉइंट जो हैं वो आपके नए यहाँ पर आ जाएँगे। नेक्स्ट देखिए सोशोलॉजी का सब्जेक्ट, यहाँ आप लोगों को क्या पढ़ना होगा। तो अगर समाजशास्त्र की बात करें तो बहुत ही आसान सा सब्जेक्ट है, तो ये सभी आप लोग बहुत अच्छे से कर पाओगे, यहाँ आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी, बहुत ही आसान है। समाजशास्त्र का जिसमें अर्थ, प्रकृति, ठीक है, इसकी मूल अवधारणाएँ, जिसमें समाज आ जाएगा, सामाजिक समूह आ जाएगा और जाति और वर्ग आ जाएँगे। वर्तमान में जो सामाजिक समस्याएँ आ रही हैं वो पढ़ना होगा हमें समाजशास्त्र में, जिसमें जातिवाद, सांप्रदायिकवाद, गरीबी, भ्रष्टाचार, ठीक है, ये सब कुछ हमको पढ़ना होगा। और जो वर्ण है, आश्रम है, धर्म, पुरुषार्थ, विवाह और परिवार, बिल्कुल कॉमन चीज है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा सोशोलॉजी के अंदर। नेक्स्ट देखिए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन। यहाँ हमें इसका अर्थ पढ़ना होगा, क्षेत्र यानी प्रकृति, और इसके अलावा संगठन के जो सिद्धांत हैं वह पढ़ने हैं। थर्ड नंबर पर देखिए जो प्रशासनिक व्यवहार है, निर्णय लेना, नैतिक प्रेरणा, नैतिक और प्रेरणा। फोर्थ नंबर पर देखिए भारतीय प्रशासन के जो मुद्दे हैं, जहाँ पर लोगों की क्या भूमिका रहती है वो पढ़ना होगा। और लास्ट में नागरिक शिकायतों का जो निवारण है वह पढ़ना होगा, लोकपाल एवं लोकायुक्त। तो ये आपका syllabus रहेगा। फिलोसॉफी देखिए, फिलोसॉफी में आप लोगों को क्या पढ़ना है, यानी दर्शन शास्त्र। यहाँ वेद पढ़ने हैं, उपनिषद पढ़ने हैं, सुकराती जो पद्धति है वह पढ़नी है, कार्टेशियन पद्धति। थर्ड नंबर पर है ग्रीक नीति शास्त्र, सुखवाद, उपयोगितावाद, ठीक है, और कांट का जो नीति शास्त्र है वह संकल्प स्वतंत्रता, दंड के सिद्धांत। नेक्स्ट फोर्थ नंबर पर देखिए, वर्णाश्रम, धर्म, पुरुषार्थ और निष्काम कर्म, गीता का निष्काम कर्म, जैन नीति शास्त्र, बौद्ध नीति शास्त्र। तो ये सब कुछ आपको पढ़ना है फिलोसॉफी के अंदर। टीचिंग मेथड देखिए, टीचिंग मेथड में क्या पूछा जाएगा, वही सामाजिक अध्ययन की प्रकृति और क्षेत्र, इसके अलावा विभिन्न क्षेत्रों में सामाजिक अध्ययन शिक्षण के लक्ष्य, उद्देश्य। सेकंड नंबर पर सामाजिक अध्ययन का अन्य विषयों के साथ क्या संबंध होगा वह पढ़ेंगे। और थर्ड नंबर पर सामाजिक अध्ययन की जो शिक्षण विधियाँ हैं, प्रोजेक्ट मेथड है, समस्या समाधान मेथड है, समाजीकृत जो अभिव्यक्ति है, ये मेथड पढ़ना होगा, यानी तीन ही मेथड इसमें पढ़ने हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है, कुछ कार्यक्रम हैं, नवाचार कार्यक्रम, जैसे कि रोल प्ले यानी भूमिका और ब्रेनस्टॉर्मिंग है, मस्तिष्क उद्वेलन और फील्ड ट्रिप है। फिफ्थ नंबर पर देखिए, अनुदेशक सहायक प्रणाली, जिसमें सामाजिक अध्ययन में जो भी शिक्षण सहायक उपकरण यूज होते हैं उनके बारे में पढ़ना है। ये सब कुछ आप लोग पढ़ चुके हो, ऐसा कुछ भी यहाँ पर नया नहीं है टीचिंग मेथड में। इसके अलावा अध्ययन शिक्षण में देखिए प्रिंट हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गया, कंप्यूटर हो गया, इसका क्या उपयोग है सामाजिक अध्ययन शिक्षण में, ये देखना है। सिक्स नंबर पर देखिए जो टीचर है उसका क्या रोल होगा सामाजिक अध्ययन में, यह देखना है, क्वालिटी देखनी है। पाठ्यचर्या यानी करिकुलम पढ़ना है, जिसमें एनसीएफ 2005 यानी 2005 का जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या है वह पढ़ना है। एट्थ पर देखिए शिक्षण नियोजन, जिसमें वार्षिक, इकाई, ठीक है, दैनिक पाठ योजना जो कि आप लोगों ने बीएड में बनाई होगी। और नाइन्थ नंबर पर देखिए मूल्यांकन के बारे में पढ़ना है, मूल्यांकन के उपकरण, प्रविधियां, विभिन्न प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं, कौन-कौन से प्रश्न होते हैं, ब्लूप्रिंट, उपलब्धि परीक्षण, ये पढ़ना होगा। तो इतना सारा syllabus देखने के बाद किसी को घबराना नहीं है, डरना नहीं है कि इतना सारा कैसे पढ़ेंगे। अभी से ही स्टार्ट करेंगे धीरे-धीरे तो सारा कवर हो जाएगा, ऐसी कोई भी बात नहीं है। और कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने कभी भी इन चीज़ों को नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि अगर Economics की बात करें तो नाइन्थ और टेंथ की बुक में हमने Economics भी पढ़ी, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में डिटेल में पढ़ेंगे। और सोशलॉजी जो है वो इतना डिफिकल्ट सब्जेक्ट नहीं है, एक फिलोसॉफी है, ये आपको थोड़ा सा नया मिलता है। टीचिंग मेथड वही है, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी इसमें। तो देखिए ये पूरे आठ सब्जेक्ट हैं जो कि 300 नंबर के होंगे, ढाई घंटे का इसमें समय मिलेगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, दो मार्क्स का। तो देखिए हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं, यहाँ पर क्या रहेगा कि यहाँ आपको इलेवन ट्वेल्थ की बुक पढ़नी है 180 नंबर के लिए और ग्रेजुएशन की बुक पढ़नी है 80 नंबर के लिए, ठीक है। और जो टीचिंग मेथड है वो आपका 40 नंबर का रहेगा। तो देखिए history के लिए यानी इतिहास के लिए जो नई वाली एनसीईआरटी बुक है बारहवीं क्लास की, तो उसमें तीन बुक चलती हैं, वो आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। तो history का आपका वहाँ कवर हो जाएगा। और यदि आप RBSE की बुक पढ़ते हैं तो वहाँ आपको ग्यारहवीं की जो वर्ल्ड history बुक है वो आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। और अगर geography की बात करें तो वही geography तो आपको ग्यारहवीं और बारहवीं यहाँ की पढ़नी पड़ेगी। ज़्यादातर ग्यारहवीं की जो न्यू एनसीईआरटी है वो आप लोग पढ़िएगा, क्योंकि उसमें बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में दिया हुआ है जो आपका पूरा syllabus कवर करता है। Economics की यदि बात करें तो बारहवीं न्यू एनसीईआरटी उससे आपका हो जाएगा। पॉलिटिकल साइंस जो है वह भी बारहवीं की बुक से जो RBSE की है, RBSE की, तो वहां से राजनीति विज्ञान की बुक है वो आप लोग पढ़ सकते हो। समाजशास्त्र की यदि बात करें तो ग्यारहवीं क्लास की जो बुक है उससे आपका समाजशास्त्र के पूरे टॉपिक जो है वो कवर हो जाते हैं ग्यारहवीं क्लास की न्यू एनसीईआरटी की बुक से। और अगर RBSE की पढ़ते हैं तो वहां भी आप ग्यारहवीं क्लास की ही पढ़िएगा। तो यहाँ पर देखिए इतना ज़्यादा अंतर नहीं है नई एनसीईआरटी और RBSE में, बस अंतर क्या है कि जो Rajasthan का gk है वो अलग से दिया गया है न्यू एनसीईआरटी में, ठीक है।
ये सेकंड paper के लिए मैं बात कर रही हूँ, जो भी SST के स्टूडेंट हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन के लिए आपको ग्यारहवीं और बारहवीं इसकी बुक पढ़नी होगी, लेकिन वही टॉपिक पढ़ने हैं जो आपके syllabus में है। यहाँ जो भी मैं आपको बता रही हूँ पूरी बुक नहीं पढ़नी है, जो बुक में टॉपिक हैं वो आप लोगों को सेकंड paper के लिए पढ़ना है। फिलोसॉफी की अगर बात करें तो इसके लिए एक अच्छी सी बुक जो है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, वेद प्रकाश वर्मा की है, the basic principle of ethics, तो वो आपके लिए सही रहेगी। और टीचिंग मेथड के लिए अगर बात करें तो SST की जो टीचिंग मेथड है तो उसके लिए आप पढ़ सकते हैं, कोई गाइड का सहारा भी ले सकते हैं टीचिंग मेथड के लिए, या आपके जो पहले के नोट्स हैं उनका भी यूज करके आप पूरे टॉपिक कवर कर सकते हैं, क्योंकि टीचिंग मेथड जो है वो आप लोगों ने पहले पढ़े हैं, बीएड में भी पढ़े हैं, तो वही नोट्स आपके यहाँ पर भी यूजफुल रहेंगे। तो देखिए फर्स्ट paper की जहाँ बात करें तो वहाँ आपका ट्वेल्थ क्लास तक बुक से आपका हो जाएगा। सेकंड paper की बात करें तो वहाँ आपके यानी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक तो आपको Rajasthan का gk जो है वो पढ़ना होगा paper वन के लिए, ठीक है। और paper टू की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको इलेवेंथ ट्वेल्थ की बुक तो पढ़नी ही है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जैसा कि syllabus में दिया हुआ है कि ग्रेजुएशन की बुक भी आप लोग पढ़िएगा। तो चलिए आप लोगों ने लिख लिया होगा अपना पूरा syllabus, बहुत ही धीरे से मैंने आप लोगों को बताया है, इतनी जल्दबाजी नहीं की है और आप लोगों को भी जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम आराम से पढ़ना है। तो इसी तरीके से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट के ऊपर। Thank you.